Welcome back to my channel ST mobile banking. दोस्तों आज के इस वीडियो में यह दिखाने वाला हूं कि UP Police Assistant Operator का ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। दोस्तों इसमें काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी निकाली गई है। इसकी वैकेंसी की बात की जाए टोटल वैकेंसी तेरह सौ चौहत्तर है। दोस्तों इसकी जो फॉर्म की आखिरी तारीख, फॉर्म की जो लास्ट डेट है वह 28 फरवरी 2022 है। आपसे जितना जल्दी हो सके आप इस फॉर्म को जल्द से जल्द सबमिट कर दीजिए। दोस्तों इसकी एलिजिबिलिटी की बात की जाए, एलिजिबिलिटी में बहुत कुछ नहीं मांगा गया है। एलिजिबिलिटी में केवल बारहवीं पास मांगा गया है। अगर आप बारहवीं पास कंप्लीट कर चुके हैं तो आप इस फॉर्म के लिए आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। इस फॉर्म को किस तरह से फिल करना है, किस तरह से भरना है, इसी के ऊपर कंप्लीट वीडियो दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे भाई मेरे दोस्त चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, जिससे कि पीएफ, साइबर कैफे, रिटेलर, Sarkari form, गवर्नमेंट स्कीम या स्कॉलरशिप जैसी अपडेट इसी चैनल के माध्यम से आती रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। UP Police Operator का ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। इस फॉर्म को किस तरह से भरना इसी के ऊपर कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। दोस्तों इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे आप डायरेक्टली आप इस पेज पे आ जाएंगे। दोस्तों एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है बीस तारीख से। इसकी जो लास्ट डेट है वह अट्ठाईस तारीख इसकी लास्ट डेट है। और दोस्तों जो जो भी कैटेगरी के आते हैं, जैसे जनरल, ओबीसी, एससी या कोई भी फीमेल कैटेगरी हो, वो तीनों का सेम फीस रखा गया चार सौ रुपये। इसकी बात की जाए एज की बात की जाए, एज मांगा गया अठारह से लेकर बाईस साल, यानी जिसके भी एज अठारह के बाईस के बीच में आता है तो वे अप्लाई कर सकते हैं। इसकी बात की जाए वैकेंसी की, वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा निकली हुई है, तेरह सौ चौहत्तर वैकेंसी निकली है। ये काफ़ी अच्छा मौका है, आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इसकी एलिजिबिलिटी की बात की जाए, एलिजिबिलिटी में बारहवीं पास मांगा गया है। जो लोग बारहवीं पास कर चुके हैं वे अप्लाई कर सकते हैं। बारहवीं के अंदर जिन्होंने फिजिक्स और केमिस्ट्री लिया हुआ है, मैथ लिया हुआ है, तो ही वे अप्लाई करेंगे। अगर जिन्होंने फिजिक्स और मैथ नहीं लिया है तो वे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अब आता है दोस्तों इसकी एलिजिबिलिटी की बात की जाए, मेल और फीमेल दोनों दिखा रखा है। इसके अंदर जनरल, ओबीसी, एसटी जो कैटेगरी में आते हैं वो इस हाइट मांगा गया है, चेस्ट मांगा गया और इतने मिनट में इतना किलोमीटर आपको रेस करना है, दौड़ना है। तो ये आपको कैटेगरी अगर आते हैं, अगर आप सहमत है इसे करने के लिए तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इसकी बात की जाए, जो हमारी जो वैकेंसी निकली है उस वैकेंसी को डिवाइड कर दिया गया। टोटल तेरह सौ चौहत्तर आपको वैकेंसी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जिस जो भी कैटेगरी में आते हैं आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों मैं फॉर्म को भरना दिखाता हूँ किस तरह से फॉर्म को भरना है। आपको सिंपली अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक कर देना है, क्लिक here पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आप डायरेक्टली आप इस पेज पे आ जाएंगे। कुछ नहीं करना दोस्तों, आपको इस तरह का स्क्रीन आपको यहाँ पे दिखाई देगा। सबसे पहले आपको ऊपर में साइड में आपको एक एप्लीकेंट लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे सिंपली न्यू यूजर का ऑप्शन आ रहा है, आपको सिंपली न्यू यूजर पे क्लिक कर देना है जो फर्स्ट टाइम आते हैं। दोस्तों अगर कोई फॉर्म भरते हैं उस फॉर्म कभी बंद हो जाता है या पेमेंट करना होता है या किसी भी तरह का प्रिंट आउट निकालना होता है तो आप क्या करते हैं, यहाँ से यूजर लॉगिन पे क्लिक करके अपना कोई भी काम करना चाहो तो आप काम कर सकते हैं। अभी मैं आपको न्यू यूजर पे क्लिक करके आगे प्रोसेस दिखाता हूँ।
का पेज आपको ओपन हो जाता है। आपको थोड़ा सा आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पे एक टिक लगा देना है। टिक लगाने के बाद आपको यहाँ पे सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इस तरह का डैशबोर्ड आपको ओपन हो जाता है, जो कि एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म है। दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको टाइटल को सेलेक्ट कर लेना है। जो मेल है या मेल होंगे तो मिस्टर पे क्लिक करेंगे, जो फीमेल होंगे तो मिसेस पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको अपना नाम नाम लिख देना। दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम दिया हुआ है। जैसे मान के चलिए अगर आपका सिंगल नेम है यानी लास्ट नेम है तो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। जैसे किसी का नाम होगा ए बी सी, तो ए बी सी क्या होगा, ए होगा फर्स्ट नेम, बी होगा मिडिल नेम, सी हो गया लास्ट नेम। दोस्तों अगर आपको आता है ए बी नाम है तो ए हो गया फर्स्ट नेम, बी हो गया लास्ट नेम। इस तरह का आपको फिल कर देना है। इसके बाद आपको जेंडर को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आता है नेशनलिटी। नेशनलिटी में आ सिटीजन ऑफ इंडिया पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। इसके बाद आपको अपने ईमेल आईडी को फिल कर देना है। आपको जो करंट में ईमेल आईडी है उसे टाइप कर देंगे। इसके बाद आपने जो ईमेल आईडी को टाइप किया हुआ उसी को कंफर्म कर देंगे। उसके बाद आपके पास जो भी मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर डाल देंगे। सिंपली आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों इस फॉर्म को भरने के बाद आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करके भी दिखा देता हूँ। मोबाइल पे एक ओटीपी चली गई है, उस ओटीपी को यहाँ पे फिल कर देना है। ओटीपी को फिल करने के बाद आपको सिंपली वेरीफाई मोबाइल पे क्लिक कर देना है। इस तरह से देख सकते हैं हमारा ओटीपी डन वेरीफाई हो चुका है। दोस्तों आपको क्या करना है, इस कैप्चा कोड को यहाँ पे सेम टू सेम फिल कर देना है। इसके बाद आपको सिंपली सबमिट पे क्लिक कर देना है। आपका एक रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे आपको रेफरेंस नंबर आपको यहीं पे देखने को मिल जाएगा, साथ साथ में आपको पासवर्ड भी यहीं पे देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आपको इन्हें अच्छे से नोट करके रख लेना है। आप चाहे आप इसे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको क्या करना है, simply please click here to login पे क्लिक कर देना है। आप डायरेक्टली आप लॉगिन वाले पेज पे आ जाएंगे। आपको जो रेफरेंस नंबर आपको मिला होगा same to same reference number को यहाँ पर टाइप कर देना है। उसके बाद आपको जो पासवर्ड बनाया है या पासवर्ड आपको मिला है उस पासवर्ड को यहाँ पर टाइप कर देना है। इसके बाद आपको सिंपली लॉगिन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों अगर किसी भी तरह से कोई भी रेफरेंस नंबर या पासवर्ड भूल जाते हैं तो आपको क्या करना है, यहीं से आप अपना पासवर्ड या रेफरेंस नंबर को रिकवर कर सकते हैं। तो आपको कुछ भी दोबारा रजिस्ट्रेशन करने की कोई भी जरूरत नहीं है। चलिए दोनों को फिल करने के बाद सिंपली लॉगिन पे क्लिक करते हैं। जैसे आपका पेज ओपन हो जाता है, आपको थोड़ा सा आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन आ रहा है, आपको सिंपली कंटिन्यू पे प्रेस कर देना है। इसके बाद आपका ये वाला पेज आपको ओपन हो जाता है, जो कि आपसे पर्सनल डिटेल्स आपसे देखा जाता है। दोस्तों पर्सनल डिटेल्स में आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिक आपको ये फिल किया हुआ मिलेगा। आपको थोड़ा सा आपको स्क्रॉल डाउन करना है। अब आता है सेक्शन। दोस्तों are you domicile of UP, क्या आप उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं? अगर आपके पास यूपी की डोमिसाइल है आपको सिंपली येस पे क्लिक कर देना है। इसके बाद डोमिसाइल को जारी किसने किया उसका नाम आपको यहाँ पर टाइप कर देंगे। इसके बाद डोमिसाइल सर्टिफिकेट का जो डेट है वो कब इशू किया गया उसको यहाँ पर डेट को यहाँ पर टाइप कर देंगे। उसके बाद आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट का नंबर आपको यहाँ पर टाइप कर देंगे। उसके बाद आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट का एप्लीकेशन नंबर होता है आपको यहाँ पर टाइप कर देंगे। इसको फॉर्म को कंप्लीट करने के बाद आप नीचे वाले सेक्शन में आ जाएंगे। अदरवाइज अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं या आपके पास यूपी की डोमिसाइल नहीं है तो आपको सिंपली नो पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको नीचे वाले सेक्शन में आ जाएंगे।
Select are you dependent of freedom. दोस्तों क्या आप फ्रीडम डिपार्टमेंट के अंदर आते हैं तो आपको सिंपली यस पे क्लिक कर देंगे, अदरवाइज आपको नो पे ही रहने देना है। इसके बाद पूछा जा रहा है select are you UP government employee, क्या आप यूपी गवर्नमेंट के कोई अंतर्गत में आते हैं तो आपको सिंपली आपको अगर आप किसी सरकारी में आते हैं तो आपको सिंपली यस पे क्लिक कर देना, अदरवाइज आपको नो पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको सिंपली इस वाले भी नो पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ को टाइप कर देना, आपको जो भी बारहवीं में मार्कशीट में जो भी आपको डेट ऑफ बर्थ दिया हुआ है उस डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर टाइप कर लेंगे। इसके बाद आपको जो एज है अपने आप ऑटोमेटिक कैलकुलेट होकर आ जाएगी, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। इसके बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है, है फादर नेम और मदर नेम। दोस्तों आपके बारी में जो भी फादर नेम और मदर नेम को दिया हुआ है वही सेम टू सेम इन दोनों में टाइप कर देना है। इसके बाद आपको परमानेंट एड्रेस को फिल कर देना है। मान के चलिए आप यूपी में रहते हैं और आप बेसिकली बिलोंग करते हैं बिहार से, आपके पास आधार कार्ड में जो एड्रेस दिया हुआ है बिल्कुल बिहार का एड्रेस दिया हुआ है, तो आपको बिहार वाला एड्रेस आपको अच्छे से फिल कर देना है। यहाँ पे सेलेक्ट का ऑप्शन आ जाएगा, स्टेट का ऑप्शन आ जाएगा, आप सिंपली बिहार पर क्लिक कर सकते हैं। तो बिहार का एड्रेस को अच्छे से फिल कर देना है। अभी आप रहते हैं यूपी में तो आपको यूपी वाला एड्रेस आपको अच्छे से नीचे फिल कर देना है। अब दोस्तों मान के चलिए आप रहते हैं यूपी में और आपका यूपी का ही एड्रेस है, तो आपको सिंपली यूपी वाला पूरा एड्रेस आपको अच्छे से फिल कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे सेम पे क्लिक कर देना है, क्योंकि दोनों सेम आपका एड्रेस दोनों सेम है तो, तो इस पर टिक लगा देंगे। इसके बाद आपको सिंपली सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका ये वाला पेज ओपन हो जाता है जो कि आपसे एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपसे मांगा जाता है। तो सबसे पहले मांगा जाता है टेंथ क्लास की मार्कशीट की डिटेल्स। तो सबसे पहले बोर्ड को सेलेक्ट कर लेंगे। आपने टेंथ क्लास में जहाँ से भी पढ़ाई किया उस बोर्ड को सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपने सीबीएसई से किया है तो सीबीएसई को सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपने उत्तर प्रदेश से कहीं से भी पढ़ाई किया उस उत्तर प्रदेश से, तो उत्तर प्रदेश का ऑप्शन आपको ऑप्शन आपको एक यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, board of high school and intermediate education Uttar Pradesh Allahabad. आपने डिस्ट्रिक्ट में जहाँ भी पढ़ाई किया आपको ये वाला सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपने दसवीं में जिस ईयर में पास किया उस ईयर को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको ये वाला नीचे आपको रोल नंबर आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। आपके सर्टिफिकेट में आपके मार्कशीट में जो रोल नंबर दिया उसे फिल कर देंगे। उसी के साइड में एक सर्टिफिकेट नंबर या फिर सीरियल नंबर होता है उसको यहाँ पर टाइप कर देंगे। उसके बाद आपको नीचे बारहवीं बारहवीं की डिटेल्स आता है तो सेम टू सेम बारहवीं को भी डिटेल्स को फिल कर देंगे। इसके बाद आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। अब आता है अदर क्वालिफिकेशन। दोस्तों आपने कोई भी किसी तरह कोई कंप्यूटर कोर्स किया हुआ है, क्या कंप्यूटर कोर्स की नॉलेज है? अगर आपने D O E C N I E L I T society से अंतर्गत आपने कंप्यूटर कोर्स किया है तो आपको सिंपली यस पे क्लिक कर देंगे, अदरवाइज आपको सिंपली नो पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों आपने किसी भी तरह के आर्मी में कहीं ज्वाइन किया है, क्या आपने आर्मी में कहीं काम किया हुआ है? अगर काम किया है आर्मी सेना में तो आपको सिंपली यस पे क्लिक कर देना, अदरवाइज आपको नो पे ही रहने देना है। इसके बाद आपने किसी भी तरह का कोई भी कोर्स यानी बी सर्टिफिकेट प्राप्त किया है किसी गवर्नमेंट की तरफ से तो आपको सिंपली यस पे क्लिक कर देंगे। अगर आपने बी स्कोर प्राप्त किया है, अगर बी स्कोर प्राप्त नहीं किया है तो आपको सिंपली नो पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको सिंपली सेवन कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। आपका ये वाला पेज ओपन हो जाता है जो कि आपको फ़ोटो को अपलोड करनी होती है। फ़ोटो को अपलोड करने से पहले आपको बता दूं जो कि फाइल की साइज़ है कम से कम 11 के बी और ज़्यादा ज़्यादा 30 के बी के बीच में होनी चाहिए। अगर इससे ज़्यादा होगा तो ये फ़ोटो अपलोड नहीं होगी। दोस्तों किसी भी फ़ोटो की साइज़ कम या ज़्यादा कैसे करें, पिक्सल में कैसे सेट करें, इसके ऊपर ऑलरेडी कंप्लीट वीडियो बना रखा है। उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा, आप वहां से मेरी वीडियो को देख सकते हैं और आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलिए मैं आपको फोटो अपलोड करके दिखा देता हूँ। सिंपली आपको चूज़ फाइल पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका फोटो जहाँ भी होगा वहाँ से सब ओपन कर देंगे।
इसके बाद ऐसे ओपन करने के बाद सिंपली ओपन करेंगे। इसके बाद आपको सिंपली यहाँ अपलोड वाला आइकन पे क्लिक कर देंगे। अपलोड जैसे ही क्लिक करेंगे आप यहाँ देख सकते हैं हमारा फोटो जो अपलोड हो चुका है। सिंपली आपको क्या करना है, आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इस तरह का आपका नेक्स्ट पेज इस तरह से ओपन हो जाएगा, जो कि आपको एक सिग्नेचर को भी अपलोड कर देना है। सेम प्रोसेस मैंने बता रखा है। इसमें भी मांगा जा रहा है पाँच के बी और ज़्यादा दस के बी, इन दोनों के बीच में होने चाहिए, तभी आप इसे अपलोड कर सकते हैं। सिंपली आपको चूज फाइल पर क्लिक कर देना है। आपको जहाँ भी सिग्नेचर होगा उसे ओपन कर देंगे। सिंपली आपको अपलोड वाला आइकन पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे बीस के बी से ज़्यादा है, तो मैं इसे बीस के बी से कम करके आपको अपलोड वाला आइकन पर क्लिक करके दिखा देता हूँ। तो मैं आपको साथ साथ में आपको सिग्नेचर को भी अपलोड करके दिखा देता हूँ, लेकिन अपलोड करने के पहले आपको के बी में सेट करनी होती है। अगर मान चलो आपका के बी पचास के बी में हो या एक एम बी में हो, तो आपको बिल्कुल के बी में बहुत के बी में लाना होता है। यानी उसने मांगा है कि दस के बी के नीचे होना चाहिए, तो आपको दस के बी में कैसा लाना मैं आपको पहले करके भी दिखा देता हूँ। दोस्तों के बी में कम करने के लिए आपको पहले इसकी एक वेबसाइट पर आ जानी है। दोस्तों इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपका पेज इस तरह से ओपन हो जाएगा। नहीं तो आप क्या करेंगे, गूगल पर जैसे सर्च करेंगे रेड्यूस इमेज, तो आप डायरेक्टली आपका इस, इस तरह का पेज आपको ओपन हो जाता है। सिंपली आपको क्या करना है, सेलेक्ट इमेज पे क्लिक कर देना है। आपका पेज जहाँ भी होगा उसे ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद देख सकते हैं मैंने ओपन कर लिया है। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो केबी दिखा रहा है बिल्कुल सत्ताईस केबी दिखा रहा है, मतलब मुझे दस केबी के नीचे चाहिए। तो सिंपली क्या करेंगे, थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पे क्वालिटी है। दोस्तों आपको अपने हिसाब से क्वालिटी को चेंज कर देना है। क्वालिटी बिल्कुल परफेक्ट होगी, आपका कोई भी पिक्चर खराब नहीं होगा, ना पिक्चर फटेगा। अगर मुझे दस के बी के नीचे चाहिए तो मैं यहाँ नाइन्टी नाइन कर देता हूँ। आप एक एक कर ट्राई करते रहना, नब्बे करके देख लेना, पचास करके देख लेना, कितना आपका के बी बनना है उस आपको सेट कर लेना है। चलिए मैं इसके रिसर्च पे क्लिक कर दूंगा। दोस्तों उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे सात के बी आ गया है, यानी मेरा दस के बी से बिल्कुल कम हो गया, अब पाँच के बी के ऊपर हो गया। इस तरह से मेरा के बी कम हो गया है। तो सिंपली आपको क्या करना है, डाउनलोड कर देंगे। दोस्तों डाउनलोड कर देंगे तो इस तरह से हमारा डाउनलोड सक्सेसफुली हो गया है। अब दोस्तों मैं बता दूं, डाउनलोड करने से पहले इनका एक नाम भी सही होना चाहिए। दोस्तों नाम सही होने के लिए मतलब क्या है, जैसे बता सकता हूँ आपको। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है सिग्नेचर वन, इसका मतलब है जो वन लिखा हुआ है ना ये आपका अपलोड नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, इस सिग्नेचर को सही से आपको अच्छे से लिख देना है। जैसे मैंने इस तरह से लिख दिया, किसी भी तरह कोई भी करेक्टर या कोई वन या टू थ्री ऐसे नहीं देना है, तो आपको अपलोड नहीं होगा। चलिए मैं आपको अपलोड वाला आइकन पर क्लिक करके दिखा देता हूँ। चूज फाइल पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपने जहाँ पर रखा होगा उसे ओपन कर देंगे। ओपन करने के बाद ओपन कर लेंगे। सिंपली आपको अपलोड वाला आइकन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ से देख सकते हैं हमारे सिग्नेचर अपलोड सक्सेसफुली हो चुका है। सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। बाद आपको ये वाला पेज ओपन हो जाता है, जो कि आपको अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करनी होती है। आपको पहले टेंथ की और ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट को पहले से स्कैन करके रख लेना है। स्कैन करने के बाद आपको सिंपली अपलोड वाला आइकन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उससे पहले आपको क्या करना है, इस तरह आपको जो फाइल का नेम होगा वो इस कैटेगरी में नहीं होना चाहिए। इस तरह का देख सकते हैं, इस तरह नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपको अपलोड नहीं होगा। चलिए मैं आपको टेंथ क्लास की मार्कशीट को अपलोड करके दिखा देता हूँ। सिंपली आपको अपलोड वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर देख सकते हैं, आप जब भी अपलोड करेंगे तो उसकी जो फाइल की साइज है वो पचास के बी से लेकर छः सौ के बी के बीच में होनी चाहिए।
और जो कोई भी फाइल हो, पीडीएफ हो या जेपीईजी हो, जेपीजी हो, कोई भी फाइल हो, आप आराम से इसे अपलोड कर सकते हैं। सिंपली आपको चूज़ फाइल पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको जहाँ भी फाइल है उसे ओपन कर देंगे। ये देख सकते हो मैंने सिंपल सा नाम लिखा एच एस सी, ये एस एस सी, तो मेरा टेंथ क्लास की मार्कशीट है तो मैंने इसे ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पर टिक लगा देना है। इसके बाद आपको सिंपली अपलोड वाला आइकन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों अपलोड करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। दोस्तों देख सकते हैं हमारा डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुका है। सिंपली आपको ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट को भी अपलोड करना है तो सिंपली आपको अपलोड वाला आइकन पे क्लिक कर देना है। इस तरह से आपको चूज फाइल पे क्लिक कर देना है। आपको जहाँ भी बारहवीं की मार्कशीट है उसे ओपन कर देंगे। उसके बाद आपको सिंपली ओपन कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर टिक लगा देना है। इसके बाद आपको अपलोड वाला आइकन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों अब यहाँ पे देख सकते हैं हमारा ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट भी अपलोड हो चुकी है। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे सेवन कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। बाद आपका प्रीव्यू वाला पेज ओपन हो जाता है, जो कि आपको यहाँ से चेक कर लेना है। आपने जो भी फॉर्म को फिल करा बिल्कुल सही है गलत है। अगर आपको लगता है कोई भी डाटा हमसे गलती हो गई है तो इसी के आगे आपको एडिट का ऑप्शन आया, आप सिंपली एडिट पे क्लिक करके अपने डाटा को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। आपको लगता है मेरा डाटा बिल्कुल ठीक है, मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं है, तो सिंपली आपको क्या करना है, ये जो बॉक्स आपको दिखाई दे रहा है सब में आपको टिक लगा देना है। इस सब में टिक लगाने के बाद आपको सिंपली सबमिट पे क्लिक कर देना है। इस तरह से आपको एक ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है कि आपने बिल्कुल फॉर्म को भरा बिल्कुल सही है। अगर सही है तो आप सीधा पेमेंट करने के लिए तैयार है। सीधा पेमेंट करने के लिए क्या करना है, आपको सिंपली सबमिट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका सीधा पेमेंट वाला पेज पे आप चले जाएंगे। देख सकते हैं आपका पेमेंट वाला पेज ओपन हो जाता है। दोस्तों आपको जिस भी जिस भी साइट से आपको पेमेंट करनी है उससे आप पेमेंट कर लेते हैं। जैसे आपको डेबिट कार्ड से पेमेंट करनी है तो आपको डेबिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जीरो परसेंट का चार्ज है। या अगर आप फ़ोन पे गूगल पे का जो यूपीआई पिन होता है आप उससे पेमेंट करना चाहते हैं तो आप इसी के माध्यम से आप पेमेंट भी कर सकते हैं। दोस्तों आपको पेमेंट कर लेना है। दोस्तों पेमेंट करने के बाद आपको जो प्रिंट आउट है उन्हें स्लिप निकाल कर रख लेना है। I hope ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। दोस्तों इसमें किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत आती है आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, आपके हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। दोस्तों आज के लिए इतना काफ़ी। वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.